अदिसिव टेप बिसनेस अदिसिव टेप को हम टेप या फिर सलो टेप के नाम से भी जानते हैं सेलोफिन टेप इसका नाम इसमें इस्तमाल होने वाली सेलोफिन शीट की वज़े से पढ़ा Addisive Tape आज के समय में सबसे कारगर विकल्प है इसकी साहता से आप किसी भी दो सता को मजबूती और आसानी से जोड सकते हैं Packaging इंडस्ट्री में आए बूम और online sale के कारण इसकी demand कई गुना बढ़ गई है Addisive Tape दो तरह के हो सकते हैं पहला transparent और दूसरा printed जिसमें आप अपनी company की details प्रोवाइट कर आ सकते हैं Addisive Tape की market दिन प्रति दिन बढ़ रही है आप भी इस business में आकर लाप कमा सकते हैं यदि आप इस business के बारे में और अधिक जानकारी प्राक्त करना चाहते हैं तो उद्देमी इंडिया द्वारा लाई गई इस exclusive industrial documentary के माध्यम से प्राक्त कर सकते हैं तो आईए सबसे पहले जान लेते हैं इसके process के बारे में सबसे पहले unwinding station पर B.O.P.P. का jumbo roll लगाते हैं यहां से B.O.P.P. sheet gumming station की तरफ जाती है gumming station पर requirement के according gum को pigment color करके पहले से तयार रखते हैं gumming station पर एक roller घुमते हुए अच्छे तरह से sheet पर glue apply करता है इसके बाद mirror bar से extra glue की cutting हो जाती है जितने micron की tape required होती है उस हिसाब से glue की cutting कर सकते हैं इसके बाद glue की हुई sheets hot air chamber में जाती है जहां glue में मौझूद extra moisture को सुखा दिया जाता है अच्छे तरह से सूखने के बाद ये sheet rewinding station पर आ जाती है यहां glue और dry sheet को jumbo size में roll कर लिया जाता है core cutting adhesive tape का base बनाने के लिए paper core का इस्तमाल किया जाता है paper core के rolls उस जरूरत की चौड़ाई के according कट कर लिया जाता है core cutting machine paper को required size के हिसाब से काट देती है slitting machine slitting machine पर एक तरफ पहले से तयार jumbo roll को लगाते हैं और दूसरी तरफ required size के core को एक parallel पर set करते हैं slitting machine से jumbo roll required size के हिसाब से कट हो जाता है और desired size के छोटे-छोटे rolls में collect हो जाता है slitting machine के पैनल पर आप roll किये जाने वाले tape की लंबाई को भी set कर सकते हैं adhesive tape के roll तयार है इसे shrink film में lock करके, carton में pack करके, market में supply किया जा सकता है इन machine के साथ आप brown, transparent, milky white और printed tape भी बना सकते हैं printed और transparent दोनों ही प्रकार के tape की mark packaging industry में बहुत ज्यादा है इसके अलावा, stationary market में भी adhesive tape की requirement होती है raw material raw material के तौर पर आपको B.O.P.P. film, water-based adhesive, paper core, color pigment और ink की आवशकता होगी machinery इस industry को स्टार्ट करने के लिए आपको जिन मशीनों की आवशकता होगी वो हैं adhesive coating machine, hot air system, slitting machine और core cutting machine manpower adhesive tape industry को शुरू करने के लिए आपको 2 skilled और 4 unskilled manpower की आवशकता पढ़ेगी area hot air chamber की length 48 feet और height 14 feet होती है इसको ध्यान में रखते हुए adhesive tape के लिए minimum 70-40 square feet का area required होता है plant की height minimum 15 feet होनी आवशक है investment adhesive tape business के लिए आपको जिन मशीनों की आवशकता होगी उसकी cost लगबग 8-10 लाख रुपए और working capital को मिला कर आप इस business को 17-18 लाख रुपए की investment के साथ शुरू कर सकते हैं अब बात करते हैं profitability की machine capacity के according आप एक दिन में 700 kg tape का production कर सकते हैं वहीं उसे market में 80 रुपए पर kg के हिसाब से sell कर सकते हैं एक kg की raw material cost लगबग 50-60 रुपए हैं वही conversion cost मिला कर आप उसे 65-70 रुपए पर kg में ready कर सकते हैं इसे according आप एक दिन में 7,000 रुपए चे लेकर 10,000 रुपए तक कम उनाफ़ा कमा सकते हैं नए नए business ideas के लिए आप हमारे चैनल उद्दमी इंडिया को सब्सक्राइब कर सकते हैं लेटेस सब्देट के लिए डाउनलोड करें हमारे उद्दमी आप को और ज्यादा जानकारी के लिए विजिट करें हमारी वेबसाइट www.oddami.org.in पर आपके बिजनस रिलेटेड सवालों के लिए आप हमारे कॉल सेंटर 752-60033-752-600555 पर कॉल कर सकते हैं पर आपके बिलेटेड सेंटर